नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे, बहुत बहुत स्वागत है आज के इस खास लाइव कार्यक्रम में। आपके साथ मैं हूं आचार्य santoshi और आप देख रहे हैं jyotish disha satya ki raah। नवरात्र का समय चल रहा है, नौ दुर्गा का समय चल रहा है, आठवीं शक्ति, फिर नौवीं शक्ति माँ सिद्धिदात्री, ब्रह्मचारिणी माँ, समस्त शक्तियों का आवाहन का समय और शक्तियों के आपके पास आने का समय। परंतु आज जो विषय हम लेकर के आए हैं ये आप लोगों के मध्य से उठा हुआ और कई बार हम तक पहुंचा हुआ विषय है। और ये विषय <clears throat> अब हम क्या बताएं, ये विषय कैसे बन जाता है, ताजुब होता है। लड़का और लड़की के मध्य में पक्षपात। बेटी पहले पैदा हुई, खूब दुलार खूब प्यार, चार छः वर्ष बाद बेटा हो गया। शुरुआती दौर में दुलार प्यार उस पर ज़्यादा बढ़ेगा, भाई छोटा है प्यार ज़्यादा पाएगा, गुड़िया भी प्यार करेगी। लेकिन ज्यों-ज्यों बड़ा होगा वो प्यार उसी तक सीमित हो जाता है और बेटियां एकदम से उपेक्षित महसूस करती हैं और अपने आप को पूरी तरह से अकेला पा जाती हैं। उस बेटी के इस प्रकार से अकेला होने का दंश सिर्फ वो बेटी समझती है और कोई समझता नहीं है। काफ़ी समय से इस विषय को हम लेना चाहते थे और पक्षपात करने वालों की कुंडली कितनी पीड़ित हो जाती है या बिटिया को उपेक्षित समझने वालों की कुंडली कितनी पीड़ित हो जाती है, ये एक बार को हम उन समस्त दादियों से भी अनुरोध करना चाहेंगे जो दादियां इस समय हमारे कार्यक्रम को थोड़ा बहुत तो देख ही रही हैं। वैसे तो यूथ ज़्यादा है यूट्यूब पर, लेकिन जब हम टेलीविज़न पे आया करते थे तो माताएं ज़्यादा हमको देखती थी, सुनती थी, समझती थी। यूट्यूब पर यूथ ज़्यादा है, लेकिन हम यूथ को भी फोकस कर रहे हैं, ख़ास तौर पर उस लड़की को जो अपने आप को अकेला समझ रही है, ख़ास तौर पर भाई के जन्म के बाद। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि अगर आप इस प्रकार का कुछ कर रहे हैं या कर रही हैं अपनी बेटी के साथ कि पुत्र की तरफ ज़्यादा ध्यान आपका जाता है, पुत्री की तरफ कम, तो समझिए सबसे पहले मैं बता दूं कि आप अपनी कुंडली के कौन से भाव और ग्रह को पीड़ित करते हैं। आपके जन्मांक का पंचम भाव और शुक्र नामक ग्रह तत्क्षण पीड़ित हो जाता है जब आप इस प्रकार से अपनी ही संतान के ऊपर लिंग भेद के कारण आप पक्षपात करते हैं।
बेटी पर कम फोकस करना है, बेटे पर ज़्यादा। चाहे वो कपड़े को लेकर के हो, चाहे खाने पीने को लेकर के हो, चाहे उसकी केयर को लेकर के हो, चाहे उसके लिए टेंशन को लेकर के हो, किसी न किसी रूप में आप बेटे पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, बेटी पर कम। क्यों भाई? हम आप सबसे पूछते हैं कि क्यों? जिन जानवरों को बेचना होता है उन जानवरों पर कई बार किसान कम ध्यान देता है। मतलब बिटिया को बेचना है क्या कि आप उस पर कम ध्यान दे रहे दे रहे हैं? ऐसा सोचते हैं क्या आप? अगर नहीं तो क्यों पक्षपात क्यों? और अगर हाँ तो क्यों ऐसा सोचते हैं? उसका अपराध क्या है? इस प्रकार से आपके मस्तिष्क में अगर विचार आया है तो क्यों आया है? आप अपराधी तो बने, लेकिन उस कन्या का अपराध क्या है? कितने इतने केसेस आए हमारे पास जहां पुत्रियों को किसी सामान्य से विद्यालय में डाल दिया और पुत्रों को तो ले भैया एकदम से दमदन एकदम भयानक स्कूल जहां पंद्रह हज़ार बीस हज़ार फीस जाता है, है? तो ये धारणा हर तबके पर हम पा जाते हैं। क्या पैसे वाले लोग, क्या बुद्धिजीवी लोग, क्या मध्यम तबके के लोग और क्या निम्न तबके के लोग, हर तबके में, हर जाति में, हर धर्म में, हर संप्रदाय में हम ये भाव, ये धारणा पाते हैं। और क्यों ये आपके अंदर भाव, ये धारणा आती है, इसका जिम्मेदार आप सब स्वयं हैं। फिर यह एक परंपरा का रूप ले लेता है। यह एक आपकी ये धारणा, आपकी ये सोच एक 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 कल्चर बन जाता है, एक संस्कार बन जाता है, एक ट्रेंड बन जाता है, एक ट्रेडिशन बन जाता है। कहीं तो इसको ब्रेक करना पड़ेगा, और अगर माताएं बहनें नहीं करेंगी तो कौन करेगा? और आप ही गुनहगार हैं, आप ही दोषी हैं। अगर आपकी पुत्री को आज ये दृष्टि से देखा गया कहीं पर तो उसकी जिम्मेदार आप खुद हैं। अगर आपकी बेटी आज मानसिक कुंठा का शिकार हो रही है तो उसके जिम्मेदार आप खुद हैं। बच्चे अगर आइसोलेटेड हो रहे हैं, अपने आप को कैद कर रहे हैं, जकड़ रहे हैं, तो सिर्फ आप सबकी वजह से। मैंने एक वीडियो डाला था अभी कुछ दिन पहले कि सबसे कीमती चीज़ जो माता पिता बच्चे को देते हैं वो है समय। आप कितना समय देते हैं, और अगर आप नहीं देते तो अपराध तो कर रहे हैं आप।
तो बच्चा अपनी जिज्ञासाओं को शांत करने के लिए अन्य माध्यमों का सहारा लेगा। जो क्यूरियस माइंड उसका है वो कहीं अन्य जगहों से अपने, अपनी उस ज्ञान पिपासा को, वो ज्ञान क्षुधा को वो शांत करेगा। और उसको शांत करने के दौरान अगर कहीं गलत हाथ दाएं बाएं लग गया तो फिर ज़िंदगी बर्बाद है, तो फिर ज़िंदगी बर्बाद है, फिर उसका इलाज किसी के पास नहीं है और कोई नहीं कर सकता है। तो अगर आप पक्षपात करते हैं तो आपका शुक्र और पंचम भाव तो पीड़ित होता ही है, साथ ही साथ आपके जीवन से सुखों की भी कमी हो जाती है, क्योंकि शुक्र नैसर्गिक रूप से सुख का कारक होता है। उस कारकत्व को समझने की आवश्यकता है, शुक्र को संभालने की आवश्यकता है, बेटी पर ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। बेटी पर कम ध्यान देने वालों का शुक्र पर्वत बहुत पिलपिला होगा, दबा होगा, यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्रॉस होंगे, बहुत स्थिति इसकी खराब होगी। शुक्र की ये समस्त पीड़ाएं आपको परेशान कर देंगी और कई जगहों से परेशान करेंगी। अगर आप पुत्री पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, अपने पुत्र की तुलना में ज़्यादा फोकस करेंगे, तो आपकी कुंडली का द्वितीय और एकादश भाव अपने आप मजबूत होने लग जाएगा। जन्मांग के दो जगहों पर जबरदस्त बल मिलेगा, महाबल मिलेगा, महाशुभ स्थिति आएगी। खास तौर पे माताओं से हम अनुरोध कर रहे हैं, माओं से, माताएं कम ध्यान देती हैं बेटियों पर। तो अगर इस प्रकार की स्थिति है तो थोड़ा सा अपने अंदर बदलाव लाने का प्रयास करिए, अपनी पुत्री पर ज़्यादा ध्यान दीजिए, जिससे आपको भी सुख मिले और पुत्री आपके घर से खुशी खुशी जाए, ना कि रूठ कर जाए। क्योंकि अगर बेटियां रूठ जाती हैं तो फिर ईश्वर रूठ जाता है, तो फिर लक्ष्मी रूठ जाती है, तो बेटी ना यहाँ की रह जाती है ना ससुराल में कुछ अच्छा कर पाती है। फिर पूरा एक कुटुंब थोड़ा सा नष्टता की तरफ बढ़ जाता है। तो आप लोगों से अनुरोध है कि खूब सारा ध्यान दीजिए अपनी पुत्रियों पर, अपनी बेटियों पर। कहीं से भी उनको ये फील ना होने दें आप अपने कर्म से, अपने मन से, अपने वचन से कि वो बेटी हैं और बेटा भी है।
ध्यान दीजिएगा, बहुत काम आएंगी। हमने देखा है, बहुत नज़दीक से देखा है पुत्रियों के लिए। और पुत्रियों से भी अनुरोध करेंगे हम यही कि आप सब भी ज़्यादा से ज़्यादा अपने सेवा धर्म को पालन करिए और अंदर से खुश रहिए। आखिर माँ माँ ही होती है, पिता पिता ही होते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और हमारे इस कार्यक्रम को देखने के लिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर रहिएगा और हमसे लुधियाना, चंडीगढ़, अमृतसर में आप मिलना चाहें तो जल्दी से अपॉइंटमेंट ले लीजिए, क्योंकि समय बहुत कम बचा है। उसके बाद अहमदाबाद और सीधे सीधे फिर हैदराबाद। अगर आप अपॉइंटमेंट नहीं लेंगे तो बाद में फिर जब वहाँ पहुँचते हैं तो आप लोग रिक्वेस्ट करने लग जाते हैं कि गुरुजी समय नहीं बचा है, प्लीज़ थोड़ा समय दे दीजिए, थोड़ा समय दे दीजिए। तो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जितना भी आप लोग मिलना चाहते हैं, चार कुंडली हो, पांच कुंडली हो, तो कुछ आपको डिस्काउंट भी मिलता है। आप बच्चों के करियर के लिए विदेश जाने संबंधित सारे प्रश्नों का उत्तर जानने के लिए तीन जगह खास तौर पर अमृतसर, लुधियाना और चंडीगढ़ आप मिल सकते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। नमस्कार।
आचार्य santoshi जी के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है। एक और दो अक्टूबर चंडीगढ़, तीन अक्टूबर लुधियाना, चार और पाँच अक्टूबर अमृतसर, दस और ग्यारह अक्टूबर अहमदाबाद, सत्ताईस और अट्ठाईस अक्टूबर पटना, उनतीस और तीस अक्टूबर लखनऊ, इकतीस अक्टूबर इलाहाबाद, ग्यारह और बारह और तेरह नवंबर बेंगलुरु, पच्चीस और छब्बीस और सत्ताईस नवंबर नागपुर, एक और दो दिसंबर पुणे, तीन और चार और पाँच दिसंबर मुंबई, पंद्रह और सोलह और सत्रह दिसंबर कोलकाता।
अधिक जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.